हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज हम आप लोगों को सिखाएंगे बिस्क्विट केक कैसे बनाता है और वह घर में बनेगा बहुत स्वाधिस बनेगा इन इजी उए उसके लिए हम आप लोगों को चाहिए चार अंडा एक चमर्स बेकिंग पाउडर हापका चेनी का पाउडर हापका पिलची पाउडर और हपका फ्रीफाइन ओयल तो अब हम इसको बनाना शुरू कर देंगे तो इसके लिए हम आप लोगों को गया करना पड़ेगा बिस्किट के अंदर जो क्रियम है उसको हम निकल लेंगे आराम से हुआ है ह मैं हम नहीं यहां पर 12 बिस्किट में हैं मेडियम साइज का दो प्र Gothic बांज बिस्कित लिया है आप लोग आपकी मर्जी से कुछ दूसरी बिस्कित भी ले सकते हैं और जितना आपको मतलब मीठा चाहिए यह बिसकिट थोड़ा मीठा है कि तो इसके लिए मैंने यहां पे बॉल यूश है बैलो न से घञार्णम से हम निया पीस लेंगे हम अछैसे अब मिकिसर गांडर से और यह दिल को भारीय से कर सकते मतलब पीस कर दो दो उसका पावडर जो बनेगा वह भी मिक्सर गांडर भी बना सकते हैं हम यह केक को प्रेशर कुकर में बनाएंगे घर में इजी वे में उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको प्रेशर कुकर को अच्छे से क्लीन करके उसका धकन के धकन के नहीं भेजो निकलना पड़ेगा निकलके उसके अंदर हम 3-4 नमक डालेंगे नमक डालके हम ओ आप 10 मिनीट फूल हीट में पीर्सर कुकर रेडी हो जाएगा अब हम केक का दुसरे हिस्से में जाएंगे जो मतलब यहां विस्कмыर बेकिंग पॉडर है एक चम्लच बेकींग पॉडर डालेंगे हम चार अंडे तोर लिए पहले से मैंने एक बोल पर उसके वहाँ पर मैंने एक चम्मस बेकिंग पाउडर मिक्स करेंगे बरिया से और हमने जो बिस्किट का पाउडर बनाए है वहाँ पर एक चम्मस हापकप सुगर डालेंगे और जो हापकप रिफाइन ओयल है वहाँ पर डालेंगे बिस्किट के पाउडर में चीनी का पाउडर और रिफाइन ओयल डालके हम उसको बरिया से मिक्स कर लेंगे अब इसको बरिया से मिक्स करना है ताकि केक अलब स्पोंजी हो स्मूथ हो ज्यादा अलब उसका जो टेक्स्चार आए तो इसके लिए इसको बरिया से मिक्स करना पड़ेगा अब हम जो अंडा का बिकिंग पाउडर के साथ मिक्स बनाया हुआ था वह डालेंगे यहां पर बिस्किट के पाउडर पर डालेंगे तो यहां अब लोग देख सकते हैं कैसे हमने यहां पर सब इंग्रेडियन्स को एक बॉल में ले लिये हैं तो इसको हम अब बरिया से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद पैसर कुकर के अंदर फीट हो सके ऐसा एक बॉल चाहिए इस मतलब मीडियम साइज बॉल चाहिए तो बॉल में हम यह इंगिटिंस को डालेंगे रुए की की डालके जो पहले से हम जामें है